नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम महिलाओं से जुड़ी एक जरूरी जानकारी आपसे शेयर करने जा रहे हैं। यह ऐसी समस्या है जिससे बड़ी संख्या में महिलाएं पीड़ित होती हैं। बीमारी है पीरियड्स में देरी या अनियमित माहवारी। इस बीमारी के कारण कई अन्य बीमारियां भी शरीर में आ सकती हैं जो महिलाओं के लिए मुश्किलों का कारण बन सकती हैं। आइए जानते हैं कि आखिर बड़ी संख्या में महिलाएं पीरियड्स में देरी की समस्या से परेशान क्यों होती हैं, यानी इसका कारण क्या है, साथ ही महिलाएं इस बीमारी को कैसे दूर कर सकती हैं। ये सभी को पता है कि माहवारी एक नेचुरल प्रॉसेस है। जब इस प्रक्रिया से किसी तरह की बाधा हो जाती है तो समस्या उत्पन्न होने लगती है। कई बार महिलाएं इस समस्या को हल्के में ले लेती हैं, जो बाद में मुश्किलें बढ़ने लगती हैं। ऐसे में हमें यह जानना बेहद ज़रूरी है कि आखिर माहवारी में अनियमितता के कारण क्या है और इस समस्या से बचने के लिए हमें किन बातों पर ध्यान देने की ज़रूरत होती है। तो माहवारी की समस्या होने का जो अहम कारण है उनमें सबसे पहला कारण है तनाव। आपको बता दें कि तनाव एक बड़ी वजह है महिलाओं की माहवारी से जुड़ी समस्या के लिए। तो अगर आप भी टेंशन अधिक लेती हैं तो टेंशन लेना बंद कर दीजिए, क्योंकि इसका असर शरीर पर कई तरह से पड़ता है। पीरियड से जुड़ी विशेषज्ञ बताते हैं कि तनाव लेने से महिलाओं में GnRH नामक हार्मोन की मात्रा कम हो जाती है, जिसके कारण ओव्यूलेशन या पीरियड्स नहीं होते हैं। ऐसे में तनाव से बचकर भी आप माहवारी की समस्या से खुद को बचा सकते हैं। कई बार अनियमित दिनचर्या भी मासिक समस्या की वजह बन जाती है। 20 से 40 वर्ष की उम्र की महिलाओं पर जिम्मेदारी ज़्यादा होती है। वे भागती दौड़ती जिंदगी में दफ्तर, घर, बच्चे सभी को संभालने के चक्कर में खुद का ध्यान नहीं रख पाती। इसके साथ ही अनियमित दिनचर्या, लेट नाइट तक जागना, देर तक सोना आदि वजहों से पीरियड्स की समस्या होती है। मोटापे की वजह से भी पीरियड्स अनियमित हो सकते हैं। बढ़े हुए वजन के कारण शरीर को ज़्यादा इंसुलिन बनाने की जरूरत पड़ती है, जिसके कारण मासिक धर्म में देरी होती है। वजन को नियंत्रित रखकर आप इस समस्या से महिलाएं खुद को बचा सकती हैं। धन्यवाद।